हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। हाँ जी दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी polytechnic entrance exam से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि बहुत जो कि रासायनिक विज्ञान के होने वाले हैं। ठीक है, पहला प्रश्न आप लोग देख पा रहे होंगे, मरकरी का प्रतीक है। मरकरी का प्रतीक, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, हर कोई जानता होगा मरकरी का प्रतीक क्या होता है, एच जी होता है, एच जी। इसको हम लोग पारा के नाम से भी जानते हैं। तो मरकरी को आप याद कर लो, पारा भी कहते हैं। क्वेश्चन आ जाएगा पारा का प्रतीक है क्या, तो आप कंफ्यूज में आ जाओगे, इसीलिए यहाँ पर मरकरी ओब्लिक पारा को हम एच जी से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न थोड़ा लॉन्ग है। सूत्र वे किसी पदार्थ के एक अणु में उपस्थित विभिन्न तत्वों के परमाणुओं की वास्तविक संख्या को व्यक्त करते हैं कहलाता है। देखिए क्वेश्चन को समझना, उपस्थित तत्वों के परमाणुओं की वास्तविक संख्या को व्यक्त करता है क्या कहलाता है? वो वो कहलाता है अणुसूत्र। मतलब वास्तविक संख्या है जो उसमें वास्तविकता है उसको व्यक्त करे वह अणुसूत्र कहलाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कार्बोनेट मूलक पर आवेश होता है। देखिए मैं आपको एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा। देखिए कार्बोनेट मूलक का फार्मूला होता है सी ए सी ओ थ्री, इस पर प्लस टू होता है, इस पर माइनस टू। तो ये जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ ये ये कार्बोनेट मूलक है। तो इस प्रकार इस पर कौन सा वाला विकल्प होगा, माइनस टू वाला विकल्प बिल्कुल राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है, सूत्र जो किसी पदार्थ के एक अणु में उपस्थित विभिन्न तत्वों के परमाणुओं के अनुपात को व्यक्त करता है कहलाता है। क्या कहलाता है उसको बोलते हैं। देखो यहाँ पर अनुपात आपको याद करना है, ये अनुपात वर्ड को याद करना है और विभिन्न तत्वों। तो इस प्रकार से यहाँ पर अनुपात से आप याद रखोगे मूल अनुपाती सूत्र। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका रासायनिक समीकरण से ज्ञान नहीं होता। ये टॉपिक्स मैं कई बार बता चुका हूँ, जिन लोगों ने समझा होगा वो तो ठीक है, नहीं समझा होगा तो कोई बात नहीं है। आइए बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या लगा रखा है, निम्नलिखित में से किसका रासायनिक समीकरण के से है ज्ञान नहीं होता है। ऊष्मा का अवशोषण और उत्पादन, इससे हमें इस इस चीज़ का रासायनिक समीकरण से ज्ञात नहीं होता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर। जिस रासायनिक अभिक्रिया में कोई यौगिक गर्म किए जाने पर दो या दो से अधिक भागों में टूट जाता है वह कहलाती है। देखो, जब गर्म की बात आई है तो आप गर्म वर्ड से याद रखोगे ऊष्मा का क्या हो रहा है, वियोजन। अब दो या दो से अधिक भागों में जब कोई वस्तु दो या दो से अधिक भागों में टूट जाती है तो वहाँ पर ऊष्मा का क्या होता है, वियोजन। तो इस प्रकार से ऊष्मीय वियोजन से आप इसे याद कर लोगे। ठीक, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया वह है जिसमें इसमें ऊष्मा का उत्सर्जन हो, वह अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी कहलाती है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न काफी लॉन्ग है, ये रहा प्रश्न। जब क्यूप्रिक ऑक्सल्फेट के विलयन में लोहे का टुकड़ा डाला जाता है तो आयरन सल्फेट को हटाकर फेरस सल्फेट बनता है, यह अभिक्रिया कहलाती है। इस अभिक्रिया को हम लोग प्रतिस्थापन अभिक्रिया के नाम से जानते हैं। देखिए, क्यूप्रिक सल्फेट का फार्मूला होता है सी यू एस ओ फोर, ये क्यूप्रिक सल्फेट है। इसमें आप एफ ई का जब टुकड़ा डालोगे, एफ ई मतलब फेरस का, तो क्या बनेगा, इधर देखो भाइयों, बनेगा F E S O four, F E S O four, और जो कॉपर होता है वो अलग हो जाता है। इस प्रकार से आप समझ सकते हो यहाँ पर ए वाला विकल्प बिल्कुल राइट होगा। ठीक, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, एक उत्प्रेरक क्या है? उत्प्रेरक आप लोगों ने पढ़ा होगा, शायद नहीं पढ़ा तो यहाँ सीख लीजिए। उत्प्रेरक अभिक्रिया की गति को बढ़ा देता है या कम कर देता है। ऑप्शन नंबर सी वाला यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस प्रक्रम में प्लेटिनम का उपयोग उत्प्रेरक के रूप में होता है? तो प्लेटिनम का उपयोग अमोनिया के ऑक्सीकरण द्वारा नाइट्रिक अम्ल बनता है, उसमें इसका उपयोग उत्प्रेरक के रूप में होता है। देखिए, नाइट्रिक अम्ल का फॉर्मूला होता है एच एन ओ थ्री, ये इसका फार्मूला होता है। ठीक, और आप लोग अमोनिया का फार्मूला भी याद कर लीजिए, एन एच थ्री। कभी कभी डायरेक्ट फार्मूला भी पूछ लिए जाते हैं पेपर में। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, जब उत्प्रेरक व अभिकारक भिन्न भिन्न अवस्थाओं में होते हैं तो उत्प्रेरण होगा। उत्प्रेरण क्या होगा, इसको देखते हैं। देखो, उत्प्रेरण क्या होगा, जब भिन्न भिन्न है तो आप लोग याद कर लो क्या होगा, विषमांगी होगा। कैसे? जब भिन्न भिन्न अभिकारक अवस्थाओं में होते हैं, जब अभिकारक और उत्प्रेरक भिन्न भिन्न अवस्थाओं में होते हैं तो उत्प्रेरण क्या होता है, कैसा होता है, विषमांगी। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अभिक्रिया के वेग में कमी लाने वाले पदार्थ कहलाते हैं। देखो, जो भी पदार्थ अभिक्रिया के वेग में कमी लाए तो वो क्या है, ऋणात्मक है, मतलब माइनस कर रहा है ना, वो माइनस का चिन्ह है। अभिक्रिया के वेग में कमी मतलब कमी को बोलते हैं माइनस, ठीक है। इस प्रकार ऋणात्मक उत्प्रेरक आप याद कर सकते हो। अगर आपको विस्तार से जानना है उत्प्रेरणा उत्प्रेरक क्या होते हैं तो आप ट्वेल्थ क्लास के रासायनिक बलगतिकी नामक चैप्टर में जरूर पढ़ें, chemistry में आपको इसके बारे में विस्तार से पढ़ने को मिलेगा। ठीक ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न इस प्रकार से है, तेल के हाइड्रोजनी सॉरी हाइड्रोजनीकरण की अभिक्रिया है। तेल के हाइड्रोजनीकरण की अभिक्रिया है, तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वह विषमांगी उत्प्रेरण। क्या है? विषमांगी उत्प्रेरण। तेल के हाइड्रोजनीकरण की अभिक्रिया कौन सी है? विषमांगी उत्प्रेरण। मैं फिर बता रहा हूँ आपको, इंटरमीडिएट की chemistry में रासायनिक बलगतिकी नामक चैप्टर है, उसको पढ़ें। उसमें रासायनिक, उसमें समांगी उत्प्रेरण क्या होते हैं, विषमांगी उत्प्रेरण क्या होते हैं, स्व उत्प्रेरण क्या होते हैं, सभी उसमें आपको पढ़ने को मिलेंगे। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। ओस्टवाल्ड विधि से नाइट्रिक अम्ल बनाने में प्रयुक्त होता है। ओस्टवाल्ड विधि इंटरमीडिएट में पढ़ोगे आप पी ब्लॉक एलिमेंट में, तो ओस्टवाल्ड विधि क्या होती है, chemistry सेकंड में ये पढ़ने को मिलेगी आपको। ओस्टवाल्ड विधि से नाइट्रिक अम्ल बनाने में प्री उत्प्रेरक कौन सा यूज होता है? ओस्टवाल्ड विधि उत्प्रेरक यूज होता है प्लेटिनम। इस प्रकार यहाँ पर प्लेटिनम वाला विकल्प बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से देख पा रहे होगे स्क्रीन पर। आर्सेनिक प्लेटिनम उत्प्रेरक के लिए, अगला प्रश्न, ये एक मिनट मिसप्रिंट हो रहा है। आर्सेनिक प्लेटिनम उत्प्रेरक के लिए है वर्धक, उत्प्रेरक विष, प्रेरित उत्प्रेरक, स्व उत्प्रेरक। तो पंद्रहवें का यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्प्रेरक विष। आर्सेनिक है वो प्लेटिनम उत्प्रेरक के लिए क्या है? आर्सेनिक मतलब आर्सेनिक का फार्मूला होता है ए एस, एस है, ए एस, तो उसको बोलते हैं आर्सेनिक प्लेटिनम उत्प्रेरक के लिए क्या है? उत्प्रेरक विष है। ठीक है, तो आप इसे याद कर सकते हो। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है।
किसी पदार्थ से धन विद्युत धन विद्युतीय भाग का कम होना कहलाता है। किसी पदार्थ से धन विद्युतीय भाग जब अलग हो जाता है तो उसको क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं उपचयन। क्या बोलते हैं? उपचयन। तो आप लोग इसे अच्छे से रिमाइंड कर लेना। उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं उपचयन। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सत्रहवां प्रश्न आप लोग देख पा रहे होगे, छोटा कर लेते हैं थोड़ा। सत्रहवां प्रश्न है, एक उत्क्रमणीय क्रिया में उत्प्रेरक क्या है? अग्र तथा पश्च क्रियाओं की गति समान रूप से बढ़ाता है। इसमें ये वाला विकल्प है, आप याद कर सकते हो। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्षारीय विलयन का पीएच मान होता है। देखिए पीएच मान से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। क्षारीय विलयन का पीएच मान क्या होता है? क्षारीय विलयन का पीएच मान सात से अधिक होगा, सात से अधिक होगा क्षारीय विलयन का पीएच वैल्यू। ठीक है, सॉरी गलत बता दिया, सही बताया है। क्षारीय विलयन का पीएच मान किस कैसा होता है? सात से अधिक होता है। इसमें एक से चौदह तक यहाँ पर स्केल होते हैं। अगर सात से कम है तो विलयन कैसा है? अम्लीय है। सात से अधिक है तो क्षारीय है, और सात के बीच में है, मतलब सात के इक्वल्स टू बराबर है तो वो कैसा होता है? उदासीन होता है। ठीक, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। एन ओ एच एक प्रबल क्षार है, क्यों? एन ओ एच प्रबल क्षार होता है, क्यों होता है, इसके बारे में आप समझना। एन ओ एच एक प्रबल क्षार की भांति कार्य करता है क्योंकि, क्यों करता है भाई? इसीलिए करता है, ये बहुत आयनीकृत होता है। जो एन ओ एच होता है बहुत जल्दी आयनीकृत होता है। मतलब जब एन ओ एच को हम पा-, गर्म पानी में डुबोते हैं या फिर डालते हैं तो एन ए प्लस और ओ एच माइनस बहुत जल्दी हो जाता है। इसके लिए, इसीलिए इसको प्रबल क्षार के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इस प्रकार यहाँ पर ये वाला विकल्प राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगला, और ये लास्ट प्रश्न है। अगली देखिए, यदि एक बहुक्षारकीय अम्ल किसी क्षार द्वारा आंशिक रूप से उदासीन होता है तो उसे कहेंगे, क्या कहेंगे? अम्लीय लवण, क्षारीय लवण, मिश्रित लवण, उदासीन लवण। तो क्या कहेंगे दोस्तों? इसे बोलेंगे अम्लीय लवण। कैसे? यदि एक बहुक्षारकीय अम्ल किसी क्षार द्वारा आंशिक रूप से, कैसा आंशिक रूप से उदासीन हो तो उसको बोलते हैं अम्लीय लवण, अम्लीय लवण बोलते हैं। इसका फार्मूला आपको याद होना चाहिए। फार्मूला होता है एक अम्ल, एक अम्लीय लवण का फार्मूला याद कर लीजिए, N A H S O four. ठीक है, ये होता है अम्लीय लवण का फार्मूला, ठीक। तो कैसा लगा वीडियो हमें कमेंट सेशन में ज़रूर बताएं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.